नमस्कार investors, welcome to KAMAI INVESTOR की चैनल। तो आज फिर से बात करेंगे हम jaiprakash power ventures की। मैंने कल ही बोला था कि इस स्टॉक में एक मोमेंटम आएगा, या तो ये अपसाइड जाएगा या तो ये डाउन साइड जाएगा। मार्केट बहुत ही ज़्यादा क्रैश है इस टाइम पे, बहुत ही ज़्यादा मार्केट की हालत डाउन है। सेंसेक्स 1000 पॉइंट नीचे गया है, निफ्टी भी करीबन 200 पॉइंट आज नीचे नीचे गई है। तो इस वजह से इसमें मोमेंटम डाउन साइड का बना था। अब बात आती है कि हमें इस स्टॉक को इस प्राइस पॉइंट पर खरीदना चाहिए कि क्या नहीं, क्या ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी बनती है हमारे लिए, या फिर इस स्टॉक को और नीचे जाने का हमको वेट करना चाहिए क्योंकि अब इसमें लग चुका है लोअर सर्किट। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि इसको बाय करें या इसको अभी इस टाइम पर सेल करें या होल्ड करें, क्या करना चाहिए जो लोग अभी इस स्टॉक को रखे हुए हैं और क्या करना चाहिए उनको जो लोग अभी इस स्टॉक को सेल करने की सोच रहे हैं या इस स्टॉक को खरीदने की सोच रहे हैं। तो मेरे हिसाब से तो मेरे हिसाब से अब इस पर कुछ एक पॉइंट देख लेते हैं। जैसे कि हमारा एक पता है कि ये फिलहाल माइनस सिक्सटी सिक्स परसेंट डाउन गया है एक ही दिन के अंदर। फिलहाल ये अच्छा खासा मूवमेंट आपका दिखा रहा था, दस रुपये ग्यारह रुपये तक भी पहुंचा था। कुछ भी डिसीजन लेने से पहले मैं आपको दो पॉइंट ऐसे बताना चाहूँगा जो आपको नोट करने चाहिए। बहुत ही नेगेटिव पॉइंट है ये, जिसको आपको नोट करना चाहिए। एक तो ये कि 5226 करोड़ का इसके ऊपर डेप्ट है और दूसरा ये कि इसकी प्रमोटर होल्डिंग 26% है। ये दो पॉइंट को आपको अपने दिमाग में रखना है। अब बात करते हैं इसके प्रोज के बारे में, जो कि इसमें अच्छी बातें हैं। अब बात करें इसके प्राइस चार्ट की, तो फिलहाल उसमें इस जगह पर एक रेजिस्टेंस बनाकर रखा है जो कि है 9.4 पर एक रेजिस्टेंस बनाकर रखा है। अगर इस रेजिस्टेंस को ये ब्रेक करता है तो ये और भी नीचे जा सकता है। अगर इस रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं करता है तो ये हो सकता है थोड़ा आपका मूवमेंट दिखाए, लेकिन मेरे ख्याल से इस टाइम मार्केट जब बहुत ही ज़्यादा डाउन है तो ये नीचे जाएगा ही जाएगा। जो शेयर होल्डिंग में एक पॉजिटिव बात है वो है डीआईआई और एफआईआई की हिस्सेदारी। डीआईआई की 23% और एफआईआई की 1% है। तो ये बहुत ही सही पॉजिटिव पॉइंट है, भले ही इसकी प्रमोटर की 26% होल्डिंग हो, पर डीआईआई एफआईआई की गवर्नमेंट होल्डिंग्स जो हैं वो इसमें अच्छी खासी हैं। तो ये एक प्लस पॉइंट बनता है हमारे लिए। अब जैसा कि आप यहाँ पे कुछ प्रूफ देख पा रहे हो जो मैं पिछली वाली वीडियो में भी आपको बता चुका हूँ, तो मैं नहीं सोचता कि मुझे बताने की ज़रूरत है, आप खुद से इसको पढ़ सकते हो, जान सकते हैं। बात करते हैं कि हमें इसको बाय करना चाहिए, सेल करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए। देखिए, बाय करने की अपॉर्चुनिटी इसमें आपको अभी एक और देखने को मिल सकती है जब ये थोड़ा सा और नीचे जाएगा। अगर आप अभी सोच रहे हैं बाय करने का, ये सोचते हैं कि आगे नीचे नहीं गया तो, तो आप थोड़े स्टॉक अभी बाय कर सकते हैं थोड़े से अमाउंट के, और बाद में जब आए नीचे चला जाए तो थोड़े और कर लेना। अगर हल्का सा ऊपर जाए तो फिर अपने हिसाब से आप अपना डिसीजन ले सकते हैं। और जो लोग इसको सेल करना चाहते हैं, इनके पास अभी फ़िलहाल में है, अगर देखो भाई ज़्यादा लॉस नहीं हो रहा है, ज़्यादा लॉस नहीं हो रहा है तो हल्के हल्के शेयर्स बेचते रहो, निकालते रहो, क्योंकि ये स्टॉक्स और नीचे जाएगा तब इसको और बाय कर लेना उन्हीं स्टॉक की प्राइस पर जिसको तुम बेचोगे यहाँ पे, तो वहाँ पे तुम्हारा प्रॉफिट कवर हो जाएगा। और अगर तुम ये चाहते हो कि मेरे ज़्यादा लॉस हो रहा है, मैंने ग्यारह रुपये पर खरीदा था और अब फिलहाल मुझे लॉस ज़्यादा हो, तो यार वेट कर लो फिर मेरे ख्याल से, क्योंकि लॉस लेना एक इन्वेस्टमेंट के उसमें बहुत ही ख़राब रहता है। जब ये ज़्यादा नीचे जाए तो थोड़ा सा और अमाउंट लगाकर इसको खरीद सकते हो आप, या फिर इसमें ऐसा करो कि थोड़े से बेच कर और बाद में जब ये ज़्यादा नीचे जाए तब इसको खरीद लेना, उतना ही अमाउंट जितने बेचे हो तो उसमें थोड़ा प्रॉफिट कवर हो जाएगा आपका। अगर आप ये चाहते हैं कि अभी मैं नहीं बेचना चाहता हूँ तो हो सकता है लॉन्ग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आप इसमें कर सकते हैं। भले ये स्टॉक अभी दस रुपये का आगे चलकर डेफिनेटली ये पंद्रह सोलह का जाएगा, बट ये नहीं कह सकते कि कब तक जाएगा, छः महीने भी लग सकते हैं, एक साल भी लग सकता है। फिलहाल तो बजट ने सबकी मारी पड़ी है। Nifty, Sensex, Tata power, Tata motor, Idea, Vodafone, सारे स्टॉक्स एकदम नीचे चल रहे हैं। तो इसी वजह से मैं आपसे कह रहा हूँ कि फिलहाल कोई एक्शन टेकिंग ना करें और बाइंग की अपॉर्चुनिटी बनेगी बनेगी बजट से पहले पहले। तो आप अपने हिसाब से डिसीजन लें, अपना एक पोर्टफोलियो बनाएं, अपना एक टोटल एक अपने एनालिस्ट से पूछें, जो भी आपका फाइनेंशियल एडवाइजर हो उससे पूछें।
बाद में जाकर एक डिसीजन लें, निवेश करना है तो बिल्कुल करें। मेरा चैनल रोज़ नई से नई वीडियो लाता है, अपडेट देता रहता है काफ़ी सारे penny stocks पर, और आप जो स्टॉक बताएंगे उस पर भी आपको अपडेट मिल जाएगा। तो फिलहाल आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले कि आपकी कोई हेल्प हो पाई है इस वीडियो से। धन्यवाद, शुक्रिया, आदाब।